Hello guys, welcome to English learning. तो दोस्तों, अक्सर हम इस तरीके से बोलते हैं, अगर तुम अपने काम से काम रखो तो कैसा रहेगा, अगर आज मैं छुट्टी ले लूँ तो कैसा रहेगा, या अगर तुम अपना मुंह बंद रखो तो कैसा रहेगा। तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं तो कैसा रहेगा, इसको अंग्रेजी में कैसे बोलेंगे। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक वाले बटन को हिट करिए, बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिले। आइए समझते हैं स्ट्रक्चर। तो हमें यूज़ करना है guys how about plus if, ठीक है, how about फिर इफ़, फिर उसके बाद सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब अगर ज़रूरत हो तो वर्ब एज पर टेंस, और सबसे लास्ट में ऑब्जेक्ट या फिर अदर वर्ड्स। गाइस हमारी website है englishkilearning.in, जिस पर कि आपको बहुत कुछ मिलता है जिससे कि आपको अंग्रेजी बोलने में हेल्प होगी। तो एक बार आप जाके ज़रूर देखें englishkilearning.in, लास्ट में डॉट इन है। ओके गाइस, तो होपफुली आपको स्ट्रक्चर समझ में आ गया होगा। आइए गाइस आगे बढ़ते हैं, देखते हैं सेंटेंसेस, क्योंकि सेंटेंस समझना ज़रूरी है। अगर आज मैं छुट्टी ले लूं तो कैसा रहेगा, बहुत कॉमन वाक्य गाइस, कई बार बोलते हैं। तो how about, ठीक है, अगर के लिए if I take a leave today, ठीक है, फर्स्ट फॉर्म है how about if I take a leave today. Okay guys, let's see one more sentence. अगर मैं भी आपके साथ चलूं तो कैसा रहेगा। कई बार पूछते हैं ना कि भाई तू जा रहा है यार, मैं भी तेरे साथ चलूं तो कैसा रहेगा। तो how about if I also come with you, भी के लिए हमने ऑल्सो यूज़ करा है। तो how about if I also come with you. आइए अगला वाक्य देखते हैं। अगर हम शादी कर लें तो कैसा रहेगा, है ना, बहुत हो गई डेटिंग वेटिंग, अगर हम शादी कर लें तो कैसा रहेगा। तो how about if we get married, शादी करने के लिए यूज़ करा है गेट मैरिड, ठीक है गाइस। आप मेरे साथ साथ प्रैक्टिस करो जिससे कि आपको अच्छे से कंसेप्ट क्लियर हो जाए। तो how about if we get married, अगर हम शादी कर लें तो कैसा रहेगा। अगर तुम अपना मुंह बंद रखो तो कैसा रहेगा। बहुत बोलते रहते हो भाई, you always keep, तुम हमेशा बड़बड़ करते हो रहते हो, है ना। तो how about if you keep your mouth shut, अगर तुम अपना मुंह बंद रखो, ठीक है guys, how about if you keep your mouth shut. Okay guys, let's see one more sentence, क्योंकि आप जितने सेंटेंस देखोगे एग्जाम्पल उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर तुम अपने काम से काम रखो तो कैसा रहेगा, हर समय मेरे काम में टांग अड़ाते रहते हो, है ना। तो how about if you mind your own business, अपने काम से काम रखो, माइंड योर ओन बिजनेस। तो how about if you mind your own business. Okay guys, hopefully आपको कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया होगा गाइस। ये वाक्य आपके लिए, इसकी अंग्रेजी बना के नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। अगर तुम अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो तो कैसा रहेगा। तो गाइस होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching, keep watching.